इस क्वेश्चन में क्या दिया है कि एक batsman makes a score of 97, भाई ने 97 बना लिया, तीन रन से सेंचुरी नहीं बना पाया, दुख है। 97 बनाया फिफ्टींथ इनिंग में, thus increases his average by 5। Then हमें बताना है कि एवरेज आफ्टर फिफ्टींथ इनिंग क्या होगा। अच्छा, इसके पहले इसने 40 इनिंग खेल लिया, 14 इनिंग्स खेल लिया है और इसमें कुछ एवरेज होगा, ठीक है। बोल रहा है कि जो फिफ्टींथ इनिंग है ना, इसमें इसने कितना रन बनाया है, 97 बनाया है। 97 रन बनाने के बाद ये जो 14 इनिंग है, जैसे देखिए एवरेज तो सबका 5 बढ़ा है, तो क्या आप मानने को तैयार हो ये जो 14 इनिंग्स है इन सब का भी एवरेज 5 से बढ़ा होगा? अगर इन सब का एवरेज 5 से बढ़ा है तो टोटल कितना रन खर्चा हो जाएगा 14 इनिंग्स के एवरेज को 5 से बढ़ाने में? हर एक का 5 बढ़ा तो 14 का 14 इंटू फाइव कितना हो गया 70, मतलब कि इसका 70 यहाँ पे खर्चा हो गया। अच्छा, 70 के बाद बाकी जो बचेगा वही तो फिफ्टींथ इनिंग के पास जाएगा, तो 15 इनिंग के पास कितना हो गया 27। अब जैसा क्वेश्चन में बोला है कि सबका एवरेज 5 बढ़ा है, तो ये जो 27 हुआ यही एवरेज होना चाहिए, क्योंकि फाइनल एवरेज में हम फिफ्टींथ को तो कैलकुलेट कर रहे हैं ना, तो फिफ्टींथ के बाद जो बचा, फिफ्टींथ के पास जो बचा वो एवरेज है, और जो 14 इंटू फाइव सेवेंटी है, 70 रन्स जो है इन सब का स्कोर को 5 एवरेज से इंक्रीज करने में खर्चा हो गया। उम्मीद है ये चीज़ें समझ में आई होगी आपको। तो एवरेज आफ्टर फिफ्टींथ इनिंग पूछेगा तो 27 एंड बिफोर फिफ्टींथ इनिंग पूछता, बिफोर फिफ्टींथ इनिंग तो इससे 5 कम करके कितना लिख लेते हैं 22। तो उम्मीद है ये चीज़ें आपको समझ में आ गई होगी। ऐसे आप अगर तोड़ कर टुकड़ों में सोचेंगे तो फिर सोचना आसान हो जाएगा। तो अगर ये वीडियो ने किसी भी तरह से आपको मदद पहुंचाई हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, और चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें, क्योंकि यहाँ पे सारे बेस्ट PYQ का Solution मिलेगा आपको डिटेल में। और अगर हम यहाँ पे कोई कॉन्सेप्ट डिस्कस करते हैं तो उठाएंगे बेसिक से, लेके जाएंगे टॉप तक। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए Solution के साथ और एक नए कॉन्सेप्ट के साथ।